तो आप सबको जोहार। और जैसा कि आप सब जानते ही हो कि दूध पीना हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, चाहे बात हो गाय के दूध का या फिर इसके अलावा भैंसिया का दूध या फिर बकरी का दूध, मतलब जो भी आपको सहूलियत हो जाए, जो भी आपके आसपास मौजूद हो। तो हम सब जानते हैं कि ये सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है और रोज़ कम से कम एक गिलास दूध पीना ही चाहिए, वो भी उबाल कर, क्योंकि जो ठंडा दूध होता है उसको पचने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। इसलिए जो दूध होता है उसको गरम गरम करके उबाल के उसके बाद उसको पीना चाहिए, तो वो जल्दी पचता भी है और इसके अलावा वो सेहत के लिए बहुत अच्छा भी होता है। हालांकि कुछ ऐसे केसेस भी मैंने देखे हैं जहाँ पर काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं, चाहे लड़का हो या लड़की, उनको दूध पचता नहीं है, हजम नहीं होता है, उनको उल्टी हो जाती है या फिर उनकी तबीयत भी ख़राब हो जाती है। तो ऐसे को ऐसे लोगों को तो मैं यही बोलूँगा कि हो सके तो आप दूध मत ही पियो। इसके अलावा और भी बहुत सारे हेल्दी ऑप्शंस हैं जिसको आप खाकर या फिर पीकर अपना सेहत बना सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि दूध ही इकलौता ऑप्शन है। हालांकि देखा जाए तो दूध बहुत ही पौष्टिक आहार होता है, देखा जाए तो अपने आप में एक कंप्लीट मील है वो तो। लेकिन फिर भी अगर आपको दूध से दिक्कत है, दूध पीने से आपको प्रॉब्लम होता है, तो आप ज़रूरी नहीं है कि आप पियो। उसके अलावा भी आप उस उसका जो अल्टरनेट है वो आप ऑप्शन देख सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर मैं एक और चीज़ यहाँ पर बोलना चाहूँगा कि जिन लोगों को दूध हजम नहीं होता या फिर दूध पीने में दिक्कत होती है, उल्टी वगैरह हो जाती है, तो आप एक काम कर सकते हो कि थोड़ा-थोड़ा करके हर दिन मतलब इतना आप दूध का सेवन करो कि जितना आपको हजम हो सके या फिर जितना पच जाए। तो ऐसे ऐसे करके मतलब हो सकता है तीन साल लग जाए, पाँच साल लग जाए, दस साल भी लग सकते हैं, लेकिन आपका जो शरीर है वो धीरे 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 दूध को जो है वो हजम करना या फिर पचाना स्टार्ट कर देगा। क्योंकि जब हम किसी भी चीज़ को धीरे धीरे मतलब शरीर में लेने लगते हैं या फिर उसको खाने लगते हैं, पीने लगते हैं, मतलब अचानक से नहीं कि आपने डेली एक एक गिलास पीना शुरू कर दिया, वरना आप, आपकी हालत तो पहले जैसी ही हो जाएगी। तो आपको धीरे धीरे ये दूध का सेवन करना है, क्योंकि अगर आप ऐसा करते जाओगे तो शरीर को उसकी आदत पड़ने लगेगी और हो सकता है कि कुछ सालों के बाद जो दूध पीनो दूध पीने से आपको उल्टी होती थी या फिर आपकी तबीयत खराब ख़राब हो जाती थी, हज़म नहीं हो पाता था, वो धीरे धीरे ठीक भी हो सकता है। लेकिन इसमें दिक्कत ये है कि बहुत ज़्यादा टाइम लग सकता है, आपको थोड़े थोड़े से शुरुआत करनी पड़ेगी, एक चम्मच, आधा चम्मच, डेढ़ चम्मच, इस तरीके से शुरुआत करनी पड़ेगी कि आपको उतना ही क्वांटिटी में आपको दूध पीना है, ज़्यादा नहीं, क्योंकि अगर आप उससे ज़्यादा लेने की कोशिश करोगे तो शरीर उसको ले नहीं पाएगा, फिर आपको बॉडी में प्रॉब्लम्स देखने को मिल जाएंगे। लेकिन ये बहुत ही लंबा प्रोसेस है, तो अगर आप उसको करना चाहते हो तो कर सकते हो, लेकिन अगर आप नहीं करना चाहते हो तो अल्टरनेट आप ऑप्शन चूज़ कर सकते हो। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि दूध पीने का क्या क्या फ़ायदा है, क्या क्या बेनिफिट्स हैं और क्यों पीना चाहिए हमें दूध और इससे हमें क्या फ़ायदा मिलता है और किस तरीके से हम दूध पीने का फ़ायदा जो है वो उठा सकते हैं, चाहे गाय का दूध हो या फिर भैंसिया का दूध हो या फिर बकरी का दूध हो, मतलब जो आपके आसपास अवेलेबल हो और जिसकी कॉस्ट भी काफ़ी ज़्यादा कम हो और उसको पीकर आप अपनी सेहत भी बहुत आसानी से आराम से बना सकते हो। तो जैसे कि हम सब जानते हैं कि जो दूध का रंग होता है वो सफ़ेद होता है और इसमें काफ़ी सारे पौष्टिक तत्व भी होते हैं, इसलिए अपने स्वास्थ्य को तंदुरुस्त रखने के लिए डाइट में जो है दूध को शामिल करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। मतलब दिन में दिन में अगर आप तीन चार बार खाना खाते हो, मतलब सुबह का नाश्ता, फिर दोपहर को लंच, फिर शाम को हल्का फुल्का नाश्ता कर लिया या फिर वो स्नैक्स वगैरह ले लिए, या फिर रात को आप डिनर करते हो, तो कभी भी या तो रात को सोने से पहले या फिर सुबह जो अब जब आप नाश्ता करते हो तो सुबह नाश्ता नाश्ता के समय या फिर रात को डिनर के समय दूध पीना देखा देखा जाए तो सेहत के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। दूध में क्या क्या पौष्टिक आहार होते हैं अगर मैं उसकी बात करूं तो दूध में होता है प्रोटीन, इसके अलावा कैल्शियम, इसके अलावा पोटेशियम और इसके अलावा मैग्नीशियम, जो कि शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और इसमें से का, काफ़ी सारे ऐसी पोषक तत्व हैं जो कि हड्डियों को भी मजबूत बनाने में काम करते हैं, जैसे कि कैल्शियम हो गया। इसके अलावा यहाँ पर अगर मैं बात करूँ हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए, जैसा कि ऑलरेडी मैंने आपको बताया कैल्शियम, तो हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए भी यहाँ पर दूध जो है वो बहुत ही कारगर तत्व है, क्योंकि इसमें कैल्शियम होता है, फास्फोरस होता है, इसके अलावा मैग्नीशियम जैसे कई पोषक तत्व भरे होते हैं इसके अंदर। और दूध का सेवन जो है वो हड्डियों के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और इसीलिए हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए दूध पीना तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा डायबिटीज़ में भी ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा कारगर साबित होती है। दूध जो होता है वो लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले फूड्स में शामिल होती है, इसलिए दूध का सेवन डायबिटीज़ के मरीज़ भी कर सकते हैं, क्योंकि इसमें ज़्यादा क्वांटिटी में शुगर नहीं होता है। तो दूध पीने से तो आपको मतलब शरीर में पोषक तत्व तो मिलेंगे ही मिलेंगे, साथ में इससे शुगर लेवल में भी कोई आपको ख़ास बहुत ही ज़्यादा डाउन या फिर बहुत ही ज़्यादा हाई जैसा कुछ आपको देखने को नहीं मिलेगा। मतलब वो जो डर होता है हमारे अंदर वो आपको कभी यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा कि अरे बाप रे इतना बढ़ गया, इतना घट गया, क्या करें, इस तरीके की चीज़ें नहीं होंगी। इसके अलावा अगर हम बात करें मसल्स बिल्ड करने में तो वो भी देखा जाए तो दूध के ज़रिए हो सकता है। बॉडी की जो मसल्स होती है उसको स्ट्रॉन्ग और हेल्दी बनाए अगर आप रखना चाहते हो तो डाइट में दूध शामिल करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। कई पोषक तत्वों से भरपूर होने के कारण दूध का सेवन करने से आप अपनी मांसपेशियों को मजबूत बना सकते हो। सिर्फ जिम जाने से कुछ नहीं होगा, दूध पीना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और सिर्फ वो प्रोटीन का डब्बा चाट जाने से भी कुछ फ़ायदा नहीं है। तो बहुत सारे पोषक तत्वों का सेवन करते रहना ज़रूरी है और उसमें से दूध भी एक ऑप्शन है। इसके अलावा एनर्जेटिक रहने के लिए भी दूध पीना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि दिन भर दिन भर की जो भाग दौड़ भरी ज़िंदगी हो गई है हमारी, तो इसमें मतलब थकना तो मना ही है। अगर आप थक गए तो आप समझो कि वहीं पर आपका स्ट्रगल ख़त्म हो गया। जहाँ आपने स्ट्रगल बंद कर दिया तो वहाँ सोचो कि सब कुछ ख़त्म हो गया। तो दिन भर की थकान को दूर करने के लिए और बॉडी में एनर्जी को बनाए रखने के लिए दूध एक अच्छा ऑप्शन है। प्रोटीन जैसे पोषक तत्वों से भरपूर दूध का सेवन करने से बॉडी में एनर्जी को आप बढ़ा सकते हैं और इससे जो क्या है कि वो शरीर में एनर्जी बनी रहती है। इसके अलावा सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बेहतर नींद। जैसे कि अगर आप जानते हो आ, मतलब आप जानते ही हो कि अगर आपको अपनी उम्र बढ़ानी है या फिर लंबे समय तक आपको जवान रहना है या फिर आपको अपनी सेहत अच्छी रखनी है लॉन्ग टाइम तक और आप अच्छे भी दिखना चाहते हो, तो बेहतर नींद तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो पोषक तत्वों से भरपूर जो दूध होता है ना, उसको पीने से आपको रात में अच्छी नींद भी आएगी और अनिद्रा जैसी वो जो समस्या होती है कि रात भर आपको नींद ही नहीं आ रही, आप कोशिश कर रहे हो सोने की लेकिन आपसे हो ही नहीं पा रहा है, तो जो गुनगुना दूध होता है, मतलब हल्का गर्म दूध होता है, तो उसको हल्का, मतलब अभी जैसे मैंने आपको बताया गुनगुना जो दूध होता है, जो हल्का गर्म दूध होता है, दूध को हल्का गर्म करने से उसमें सेरोटोनिन बढ़ जाता है, तो उससे नींद को बेहतर बनाने में या फिर जल्दी नींद लाने में या फिर लंबे समय तक अच्छा नींद लेने में ये जो है बहुत अच्छा कारगर साबित होती है। तो इसीलिए दूध पीना तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर आप मतलब वो चीज़ करना ही नहीं चाहते तो उसके अलावा भी बहुत सारे हेल्दी ऑप्शंस हैं, आप उसको चूज़ करके अपनी सेहत पर ध्यान दे सकते हो। जोहार।